नमश्काल मर्स वागत है आपका घमासान.com में और आज जो कश्मीर से धारा पी 70 हटाई गई हैं उस विशे में आप क्या कहना चाहेंगी मैं विदे से सम्मान करती हूँ और मोदी जी को जो है इस के लिए बहुत बहुत धर्मवाद देती हूँ कि इनों में इस भारा को जी हो हाटाए के वेशित में और देख में एक साफिश करने में बहुत बड़ा काम किया है इसके लिए मैं पूरे अपने वेश्वास्मीं को मुबारत वार देती हूँ कि सकते हुष के जो मैं यही कहना चाहूंगी मैं यही कहना चाहूंगी कि देख इसमें यह बहुत बड़ा काम हुआ हो धारा 370 और इसके साथ चैनले प्यांटी से चाहूंगे हर्चाना देख के लिए हिस्टा इसके दूबाद मैं धारा 370 हटाये जाने के क्या परिनाम आएंके आगे मैं चुछेंगी पर्चे बड़ी बात तो यह है कि हम लोगों के इतना आगती का दू हमारी देख का जो पैसा सारा उदर लगजा रहा को लोगों को अपनी धर लौट में का अश्कर मिले जा इसके सास्कार जो अतंत वाज हो भी कमाप हो जाएगा इसकी बात है कि एक देख कर देख कानून पुना तरह कि महारा सम्दान जी अच्टि हमारे यहां पर से 5 साल के बाद जो चुनाव होते हैं वाद 6 साल के बाद उनका बेड़े होता था इसके बहुत यह वाएदा रहीगा और लोग बहुत कुत बना रहे हैं आनंदित यह जानकर लिए आज नास्तर मे हमारा बेश स्वागत है आपका घमासान.com में और आज धारा 370 को कश्मीर से हटाया गया है तो उस पर आप क्या कहना चाहेंगे यह एक सुख़द संदेश है भारत वाक्षियों के लिए जो लोग इतने दिनों से कह रहे थे कि हारे अच्छे दिन कब आएंगे तो लग रहा है कि अब अच्छे दिनों के फिर्वास हो रही है और वाकई में यह एक बड़ा एतिमासिक फैसला है कि जिसके लिए इतना लंब बहुत पहले हो जाता तो वह दुखनाय रुख सकती थी थम सकती थी लेकिन देर आये दुरस्त आये तो अब हम कुछ अच्छे सपने देख सकते हैं कश्मीर को लेकर और यह निशित उच्छे कश्मीर वाक्षियों के लिए भी एक बहुत अच्छी ख़़ है कि आज मैं जगे जगे हम जहां भी देखते थी चोरस्तों पर स्थैनिक खड़े हुए हैं मैंने कई बार स्थैनिकों से भी तरशा की तो मतला उनको वो खुद बचाते थे कई लोगों ने बताये कि मैंने मेरी एक हप्ते पहने चार्दी हुई है और मेरी ड्यूटी यहां लगी है तो बारत एक का सपना था यह हम निइस के लिए आंगे परिशित रूप से हिंपा की संदेश जिसके लिए लेकिन इसके लिए हमें ट्यार रहना होगा वरा Цaksi हम रोज रोज आतन हएं इससे बहतर है कि एक बार जो निर्णाय होना है वो हो जाए जी और इस वानत में आप देखेंगे कि जिन लोगों को अभी वहां से अमर्नाथ से लोटाया है जी तो हमारे देश के लोगों का एक प्रेम है देश के प्रति कि उन लोगों ने भी यही भावनाय ग्यक्ति की हैं कि अगर भारत को यहां से सहसला कर रहा है कश्मीर को लेकर तो हमें वापत लोटना मंजूर है वो लोग अमर्नाथी आत्रा से बड़े खुश-खुश वापस आएं से संदेश को लेकर कि शायद पूस अच्छा हो रहा है जी तो हिंसा की संभावना तो है और लेकिन फिर भ नमश्कार से स्वागत है आपका घमासान.com में तश्मीन से हाल ही में धारा 370 हटाए गई है उस विशे पर आप क्या कहना चाहेंगे यह देश की नवीन उर्व्या का सुत्रपात है जिस प्रकार जमू और कश्मीर को एक कतार से भारत के अन्य राजियों की तुलना में अलग खलग करके इस कताकर पार्टी तक्वों ने अपने राजिनेती खितों को साधने के लिए पूर्ण किया था आज वह समाप हो विया है और 15 अगस्त के पूर कश्मीर में नहीं आजादी की सुभा आई है जो विकास भी लेकर आईगी जी यह जो धारा 370 हटी है इसके क्या परिणाम सामने आ सकते हैं जेज गती से घाटी और यम्मू कश्मीर का विकास होगा भारत और मजबूत होगा कश्मीर से आतंकवाद की समापती होगी तो कुछ पड़िवार कश्मीर के लोगतंत्र पर कब्जा करने का प्रयास कर रहे थे जी नहीं मूँ की खाती पड़ेगी और अब यम्मू और कश लगनाक नहीं सिरे के भारत के विकास यात्रा में जूडेंगे जी दनिवाज सर बने रहे एक हमासान.com के साथ सब्स्क्राइब आर चैनल और प्रेस्ट बैल इकन फोर मोर अपडेट्स